नमस्कार साथियो Mission Various Competitive Exams के सीरीज में आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल AK Diaries पर जैसे आपको पता है कि Various Competitive Exams के लिए हम आपके different sections जो है वो discuss कर रहे हैं अलग-अलग topics के जिसमें हम basic से लेके advance सब कुछ discuss कर रहे हैं उसी कड़ी में आज हमने लिया है English का इसको एक most important topic है लिजी English grammar का active passive voice आपको पता है आपको competitive exams में जो है वो active passive voice के एक से दो sentences देखने को मिल जाते हैं और अगर आप इन active passive voice को समझ गे एक बार तो आपके एक या दो number हमेशा free के रहते हैं जिसमें आपको ज्यादा effort करने के जरूरत नहीं होती है तो मेरी आप सब इसे request है कि वीडियो थोड़ी लंबी चलेगी copy pen लेके बैठी और वीडियो के end तक बने रही है आज की अगर वीडियो आपने पूरी देख ली तो यह मेरा दावा है 100% surety है guarantee है कि आपका active passive voice वाला topic जो वो complete हो जाएगा आप कभी नहीं बूलेंगे कोई भी कोशना है इसली जो है उसको attempt कर पाएंगे तो आज चलते हैं आज की इस वीडियो की तिरफ active passive voice से पहले मैं आपको एक छोटी चीज़ बताना चाहूंगा कि important changes क्या रहते हैं देखिए important changes जो active passive voice में होते हैं he change होता है आपका him में she किसमे होता है her में they होता है them और there में लिख लिज़िए note on कर लिज़िए आगे बहुत काम आने वाले है I me में होता है we us में होता है आगे दिखते है you का you ही रहता है who by whom या by whom में change होता है और whom आपका change होता है who में who किसमें होका by whom में लेकिन whom जो है वो whom में change होगा आगे देखते हैं what जो है वो आपका what में change होता है और which आपका change होता है why which में यह आपको active passive voice change करते टाइम बहुत काम आएंगे वो आपको आगे दिखाऊंगा which आपका why, which में change होता है और इसके अलावा एक और important चीज़ है क्या guys, आपकी important prepositions जो है, देखी, यहाँ पर लिख भी रखा है कि वैसे तो maximum by use होता है आपको active ऐसी wise में maximum by use होगा लेकिन कुछ specific words के साथ आपको अलग-अलग preposition use करनी पड़ती है उनके साथ उनकी particular जो आपकी preposition है वो use होते हैं, तो कौन-कौन से होती है pleased के साथ आपका लगता है with interested के साथ in astonished के साथ at disinterested के साथ in disgusted के साथ with no के साथ to annoyed के साथ at addicted के साथ to knocked के साथ at आगे देखी querled के साथ आपका लगता है with listen के साथ to preferred के साथ to, satisfied के साथ with, displeased के साथ with, dissatisfied के साथ with, amazed के साथ at, amazed at, ऐसे आता है, आगे देखी, prepared के साथ लगता है for, compared के साथ लगता है to, invited के साथ लगता है to, and dependent के साथ लगता है on, guys, यह जो आपकी preposition है, यह आपको ऐसे भी याद रखने हैं, जो आपके preposition के questions आते हैं exam में, उसक चलते हैं कि आपने चेंजीज देख लिए प्रफोजिशन देख ली देखी यहां से मैं आपको बेसी फंडा समझाता हूं देखिए एक सब्सक्राइब करना होता है लेकिन कई बार आपको पैसी वोइस दिया हुता है और उसका बूला होता है कि आपने जो उसको अक्टिव व आपका यह है आई राइट अलेटर यह कौन से टैंस का संटेंस है तो यह चेंज होगा आपका प्रेजेंट कंटिवोस में एमर होते हैं यह सीदह हो गया आपका लैटर इस रेटन बाई मी आपको इसका एक फंडा बताता हो देखिए सब्जेक्ट इसमें चेंज होता है सब्जेक्ट में और हमेशा वर्व की थर्ड फॉर्म यूज होती है आपकी किसमें पैसिव वाइस में जो भी पैसिव वाइस हम एक्टिव वाइस से बनाएंगे एक्टिव वाइस से जो भी पैसिव वाइस की को ट्रांसलेट करेंगे या बनाएंगे तो उसमें हमेशा वर सब्जेक्ट में और सब्जेक्ट का क्या कर दिया object देखिए letter is written by me I का क्या बन गया यहां पर me मैंने पीछे बताया था कि I को किस में convert कते हैं में तो आयोप आप यह समझे होंगे इसका rule देख लिजी active क्या है subject plus verb plus object object देखिए subject verb object s v o same passive में क्या बन आपका object बन गया subject आपका verb की third form आगी right root written preposition आगी by preposition आपकी by आगी and object subject का ठीक है और mostly जो हो आपकी by use होती आगे देखिए note भी लिख रखाए कि voice में हमेशा verb की third form यूज होगी जो आपका passive voice बनेगा उसमें हमेशा verb की third form यूज होगी आगे दिखते हैं present perfect continuous, past perfect continuous, future perfect continuous और future continuous का voice नहीं बनता है इसको guys ध्यान में बिठा लीजिए, इसको जो अपने दिमाग में बिठा लीजिए, underline कर लीजिए, red note बना लीजिए कि present perfect continuous, ppct, past perfect continuous, future continuous और future perfect continuous dance का active passive voices जो हैं वो नहीं बनते हैं आपका ये concept यहां से clear होगे, आपके कितने dance निकल गए, आपके 4 dance निकल गए, बचे 8, art का आपको active passive voice बनाना है, तो आइए देखते हैं, देखिए, जितने आपके indefinite हैं, वो आपके continuous में change होंगे, सभी continuous continuous में ही रहेंगे और सिरफ helping verb के साथ being का use होगा, continuity को show करने के लिए indefinite चलागे, आपका continuous में चाहिए, आपका past है, present है, future है, और जो आपके continuous हैं, वो continuous ही रहेंगे, उनके साथ being लगेगा, और सभी perfect में helping verb के साथ being लगेगा, जितने भी आपके perfect होंगे, उनमें helping verb के साथ आपका क्या आएगा, being जो है, being लगेगा, इस चीज़ को ध्यान में रखना है, और model आने पर क्या होगा, model आने पर, model must, can, could, should, out to, model के साथ be लगा कर चेंज करना है, जैसे model आएगे, आपके जैसे must आगया, can, could आगया, should आगया, out to आगया, इसमें आपको model के साथ क्या करना है, be लगाना है, और फिर change करना है, detail जो है, वो यहाँ page number लिख what, when, how, where, who, आदी आने पर, wh, word को सबसे पहले लिखना है, और फिर interrogative sentence की तरह change कर देना है, इसकी detail जो page number 9 पर, यहाँ पर मैंने note डाल रखा है, यह मैं आपको आगे करवाँगो, तो आईए चलते हैं, आगे और देखते हैं आपका, कैसे रहता है, सबसे पहले हम present indefinite tense, present indefinite tense में क्या रहता है, आपका helping verb है, do and does, आपको पता है, यह present continuous में change होता है, इसके helping verb, is MR यहाँ पर लिख रखे हैं, जैसे देखी, आपके सामने sentence, अशीश अनुराग makes a noise, अशीश अनुराग शोर मचाता है, तो आपका इसका अनुराग आपका object, अशीश अनुर made, made by अशीश अनुराग, subject का बन गया, object, object का बन गया, subject, आप I hope आप समझ रहे होंगे, आगे दिखते हैं, we respect him, he is respected by us भी हो सकता है, यह simply जो है, हम he is respected भी लिख सकते हैं, we respect him, he is respected by us, ठीक है, आगे दिखते हैं, he does not write a letter, a letter is not written by him, a letter आगे आपका object, he आगे आपका, क्या गया, subject, तो object को हमने subject जब बनाना है, तो a letter आगे और subject को object बनाना है, तो he का बन जाएगा, him, जो मैंने आपको पीछे conversion बताया, अब interrogative को कैसे change करेंगे, देखी, do they play cards, क्या वे पत्ते खेलते हैं, are cards played by them, अब देखी, are क्यों लगा है, देखी, plural है, आपको मैंने tense में बह detail में बता रखा है, do they play cards, cards आपका plural है, तो plural के साथ आता है, are, are cards, played, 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 played by, they का बन गया, them, आपको पता है, subject है, तो they का बन गया, them, आगे देखी, she knows me, I am known to him, no के साथ मैंने क्या बताया था पीछे, to लगेगी, proposition यहां पर by जो है, वो नहीं लगेगी, I am known to her, sorry मैंने him ब बन था him, आगे देखते हैं, do we not run across the field, तो आगे देखते हैं, the field आपका, जो हो है, वो singular है, तो यह आगे आपका object, object के साथ हम helping verb, क्या लगांगे, singular है, तो उसके साथ लगता है, is, is, देखिए, across the field आगे है, आपका, क्या, आपका object बन गया, इसको subject बनाएंगे, is across the field, not run, run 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 यह आपकी three form होते हैं by we का बन गया us is across the field not run by us आगे देखते हैं present continuous tense देखते हैं इसके helping वर आपके रहते हैं sorry guys यह थोड़ा सापका यह हो गया इसके helping वर आपके रहते हैं is mr आपको पता है तो इसके साथ हमने सिर्फ being लगाना है इसके साथ being use करेंगा और बाकी यह हो जाएगा she is helping the poor तो आगे देखते हैं the poor आपका object है the poor is singular है इसके साथ is आएगा लेकिन being लगा दिया is being helped by her help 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 होता है she का her बन गया I am not drawing the picture तो यह the picture आपका object है subject बन जाएगा the picture is not I के साथ M है लेकिन picture singular है तो इसके साथ is लग जाएगा is not being draw drew drawn drawn by me देखिए I का क्या बन गया me आगे देखते हैं are they picking or plucking the flowers यह flowers are they picking or plucking the flowers तो flowers जो है वो आपका क्या है plural है इसके साथ R लग गया are flowers being आपका continuity को शोग करने के लिए पिक्ड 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 यह plucked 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 दोनों में से कोई भी रख लेजिए are flowers being picked or plucked by them देखा बन गया them आगे देखते हैं am I not drawing the picture तो देखिए the picture जो है वो आपका singular है इसके साथ is आएगा I के साथ आपको पता me लगता है is the picture not being drawn by me draw drew drawn आई का बन गया me आगे देखते हैं present perfect tense present perfect tense आपकी screen के उपर इसके helping verb क्या रहते है has have plus been has लगता है has और have लगता है और इसके साथ been लगता है जैसे मैंने आपको पहले बताया था newton has written this letter तो this letter जो है यह आपका singular है इसके साथ has लगेगा है मैंने आपको बताया था plural के साथ लगता है this letter has been been लगा दिया right wrote written आपको पता है कि present perfect में already third form होते है तो इसमें आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं रहती है has been written by newton क्योंकि हम जो है आपका perfect continuous tense में जो है वो उसके voices नहीं बनाते है present perfect continuous tenses के और आपको पता है कि जो आपका present perfect continuous है या past perfect continuous है उनमें जो है वो helping word के साथ been लगता है तो इसलिए इनके साथ been लगाया जाता है आगे देखते है they have not washed the plates यहां पे दे लिख दिया गलती से दा होगा the plates have not been washed by them दे का बन गया them have I told a lie a lie जो है वो आपका singular है तो क्या होगा the plates जो थी वो plural थी तो इनके साथ have लगाया था have I told a lie has a lie देखिए आपका first person है first person second person plural साथ have लगता है अलाई जो है वो आपका third person है जो है आपका singular है तो इसके साथ लगेगा has has a lie been told by me I का बन गया me आगे देखते है has she not plucked the flowers तो यहाँ पर क्या हो जागा have the flowers not been plucked by her यहाँ पर I hope आप समझ गयोंगे अब देखते है past tense देखिए past indefinite आपको पता है कि did simple के साथ जो है आपकी वरव की second form लगती है और negative interrogative interrogative negative के साथ आपका लगता है did ठीक है और यह past continuous में जो है वो change होता है he stole my book still stole simple है लेकर second form लग रही है still stole he stole my book my book was stolen आपको पता है कि continuous के helping verb रहते हैं बास बार my book was stolen by him he का बन गया him still stole stolen आजे डिड़ नॉट स्पीक the truth the truth है तो बास आएगा the truth was not spoken speak spoke spoken by अजे आप वो three form of verbs जो हो लर्न होनी चाहिए इसके लिए आगे देखते हैं did they play hockey was the hockey played by them यहाँ पर यह हो जाएगा इसमें सिर्फ जो है continuous के helping verb लगा के accordingly change कर देना है अब देखते हैं past continuous इसमें क्या रहता है वास वर इसके helping verb होते हैं आपको being लगाना है the farmers were sowing the seeds so मतलब होता है आपका बीजना the seeds were seeds plural है the seeds were being sowed being continuity के लिए लगाया आपका sow sowed sowed होता है the seeds were being sowed by the farmers the gardener was not watering the plants the plants were not gardener आपका singular है इसलिए जो है वो बास लगाया plants plural है the plants were not being watered water watered watered by the gardener were the children making a noise was the noise being made by the children ये इसका हो जाएगा आगे आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि अगला sentence भी व्यासे कर रहा है आगे देखते हैं guys थोड़ा सा short में मैं चलूँगा क्योंकि I hope आपको ये चीज़ें clear है अगर आपने tense clear करें तो आपको ये चीज़ें जो हो इसली समझ में आ जाएंगे आगे देखते है past perfect tense क्या होता है इसके साथ had और बर्ब की third form लगते हो और साथ में हम bean लगाएंगी he had written a letter had आपको पता है past perfect में जो singular है first person second person कोई matter ने सभी के साथ had आपका जो है वो क्या लगता है helping verb लगता है he had written a letter a letter had been written by him ये जो है वो आपके ने been लगाना है I hope आपको जो है वो change करने का पता चल रहा है कि कैसे change करना है they had not done their homework their homework had not been done by them तो यहां से आप जो है वो देख स won the match had the match been won by the players एक आपके पास बहुत वो जो है lengthy sentence है इसको देख लगते है had the children not eaten all the cakes before the party begin तो इसका ये बनेगा had all the cakes all the cakes ये बनेगा आपका object ठीक है आगे जो है आगे आपका time से आगे चीज आगी ये अगली चीज बन की तो आपको जो है वो object यहां से लेना है object ये बन है तो यहां पे object के रूप में काम करेगा had all the cakes not being eaten by the children before the party begin before the party begin आपका as it is last में आज ढाएगा तो हमने क्या कियए object को बना दिया हमने subject subject का बना दिया हमने यहां पे object the children जो हो आपका यहां पर object का काम यह कर रहा है और all the cakes आपका subject का काम कर रहा है I hope आपको यह चीज समझ आगी होगी आगे देखते हैं future Guys इसको फटूरे ना पढ़े future ही पढ़े भविश्य future future indefinite will shall इसके helping verb रहते हैं future continuous में change होगा यह will be shall be he will teach me I shall be doubt by him आपको will और shall का मैंने बताया था कि I के साथ I और we के साथ shall लगता है बाकी सभी के साथ will लेकिन आपका determination हो threat हो या कोई आपका strong कोई बात हो या जो हो surety हो तो आप जो हो vice versa कर देते हैं जो I और we है उसके साथ will लगता है बाकी सभी के साथ shall लगता है no one will answer your question your question will not be answered देखिए no one को यहाँ पर हमने eliminate कर दिया और कई sentences ऐसे आते हैं कि no one आपका subject है लेकिन हमने सीधा object लिया और इसको यहीं पर खतम कर दे, will not be answered by no one जो है वो लगाने के जरूरत नहीं he will, यहाँ पर he subject है me object है, तो me को me को जब convert करेंगे I बन जाएगा, me का I बन जाएगा I बन जाएगा, subject shall be teached out by him him, जो है वो आपका he का बन गया इसका object बन गया, यहाँ पर as a subject काम करा दा हमने सिर्फ subject को क्या करना object मिनाना है और object को जो है वो आपका subject बनाना है, active, passive wise का आपका आदे से ज़्यादा काम यहीं पर खतम हो जाता है, will someone read the गीता, यह दो तरह से बनेगा will the गीता be read, read red will the गीता be read और will the गीता be read by someone अगर देखिए, someone लगाना है तो लगा सकते हैं, अगर someone नहीं लगाना है तो उसको हम eliminate भी कर सकते हैं, दोनों ही condition में, यह दोनों ही sentences जो है वो आपके ठीक होते हैं, वो आपकी मर्जी है कि आपने कैसे करना है will the postman not deliver the letters will the letters not be delivered by the postman यह आपके यहाँ पे ऐसे बन जाता है अब देखते हैं future continuous will be, shall be no change, देखिए future continuous जो है, इसका no change रहता है मैंने आपको पहले ही बताया था, इसके helping जो है, मैंने आपको बता दी है future perfect, will have, shall have यहाँ पे हमने जो हो, been लगाना है साथ में continuity को शोर करना ही जाए they will have built the house, they है आपका subject और the house है object देखिए passive voice बनाते टाइम object, यहाँ पे subject बन जाएगा they का यहाँ पे बन जाएगा them, the house, will have as it is आजाएगा, been लगा देंगे हम built, आपको बता है perfect में already third form लगी होती है we, बरक भी third form होती है, तो यहाँ पे third form आजाएगी by, by preposition लगा देखिए और them, दे का बन गया, them यह आगए आपका object और इसमें यहाँ पे subject बन गया the police will not have caught the thief तो यहाँ पे भी आपको पता है कि अब आपने देखना है the thief आपका object है the police आपका subject है, आपने क्या करना है the thief subject बना दिये, will not have ऐसे आगे बीन लगा दिये count भी ऐसे करना है क्योंकि और लड़ी third form है by the police जो यहाँ पे आपका subject है वो यहाँ पे हमने object बना दिया तो आगे भी जो है वहाँ पे इसको accordingly change कर सकते हैं, अब देखते हैं कुछ models देखिए, कुछ important sentences है बार बार आपसे पूछे जाते हैं ऐसे sentences तो models को हम कैसे clear करेंगे, देखिए I must help the poor the poor must be, देखिए, मैंने आपको बताया था कि model के साथ हमने क्या लगाना है be लगाना है, same वही रहेगा object का subject, subject का object और वर्व की third form I का बन जागा me, object चला जाएगा और the poor आ जाएगा आपका subject देखिए, the poor must be helped by me, help, helped, help we should love our country our country जो है वो आपका object है we out to have loved our neighbors, देखिए तो out to, out to के साथ भी हम, जो है वो आपका change करेंगे, मैं बताता हूँ देखिए, our neighbors आपका subject बन जागा, यहाँ पर object था our neighbors out to have been देखिए, have के साथ, अगर have लगा है तो आपको पता है कि have जो हो perfect है, perfect है तो हमने क्या जितने perfect रहेंगे, उनमें हम क्या करेंगे उनमें हम जो हो been का use करेंगे यहाँ पर be नहीं लगेगा, out to have के साथ हमने been लगा दिया, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि have है perfect है तो हमने जो हो been का use करना है our neighbors out to have been loved by us, and to write a book a book is to be, देखिए, यहाँ पर simple है तो to के साथ हमने be लगा दिया आपका जो है a book is to be written by me, a book जो है वो object है, subject बना दिया, I जो है वो आपका subject है, इसका हमने क्या बना दिया object बना दिया, और me में change हो गया there is no money to buy, there is no money to be bought, इसको as it is रहने देंगे, और जो है to be by about कर देंगे, ऐसे sentences भी आपके बनते है, it is time to prepare for the examination it is time for the examination to be prepared, देखिए, जो examination है, उसको हम यहाँ पर लेकिआ है, for the examination to be prepared, it is time जो है, यह हमने as it is रख दिया, ठीक है to की जगा हमने क्या कर दिया, for लगा दिया, जो है आपको to, जो आपका prepare है, इसको हम पीछे कर देंगे, और for examination जो है, वो हम पहले ले आए, जो आपका it is time है, यह as it is रहता है, कुछ sentences में, कुछ condition में, इसको हम change नहीं करते हैं, इसको as it is रहने देते हैं, आगे देखते हैं, use of let order and request, क्या होता है switch on the light, let the light be switched, ठीक है, बोल रहा है कि light का switch on कर दो, तो let the light be switched, please post this letter, देखिए, request हो रही है, ठीक है, please use कर रहे है तो you are requested आएगा, you are requested आएगा, अगर please का, ऐसा आपको sense show होती है जिसमें request की जाती है, तो you are requested to post this letter, देखिए, request के do this work, let this work be done by me, देखि this work के साथ be लगेगा, let this work be done by me, go and run for 10 minutes, ठीक है guys, जैसे आपको army बगारा में होता है, forces में होता है, कि आपको command मिलती है, go and run for 10 minutes, जाओ और 10 minutes तक दोड़ो, 10 minutes तक भागो तो इसका क्या हो जाएगा, आपको sense देखने है, you are ordered to run, देखि, order के साथ भी two preposition आती है, हमेशा, to run for 10 minutes, you are ordered to run for 10 minutes, कितनी देर के लिए 10 minutes के लिए, तो आपको जो ऐसे करना इसमें subject, object नहीं देखा जाता है, इसमें साथ, सिर्फ आपका ये देखा जाता है कि order है, request है, क्या है क्या नहीं, अब देखते हैं, sentences from W family, जो most important sentences आपके रहते हैं, what when, who, which, why, where, how तो देखिए, WH, इसका क्या करेंगे, हम WH पहले लगाएंगे, helping word लगाएंगे, subject और word, what does she eat, देखिए, present indefinite का है, present continuous में हम change करेंगे इसको, PC में तो, what is eaten by है, हम देखिए, अब मैं आपको concept समझागता हूँ, जो आपका WH है, उसको हमने as it is रहने दिया, और eat का eat, eat जो है, वो आपका singular है तो इसके साथ हमने लगा दिया, is, जो आपका helping verb है, वो हमने पहले लगा दिया, what is eat, ate eaten, eaten by she का बनगे, हर, देखिए helping verb लगाया, वर्व का जो है, वो object बना दिया, और subject का object बना दिया, जो आपका वर्व है, वो as a subject आपका यहाँ पर काम कर रहा है, by preposition है, और हर का subject का object बना दिया, अगले sentence से आप जादा समझेगे, how many books do you read, do you read, sorry, read, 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 how many books do you read, देखिए, यह भी जो है, वो आपका present indefinite का है, how many books, देखिए, how many books, जो है, वो as it is आ जाएगा, क्योंकि यह जो है, इकठा है, how many books, question sounds को ऐसे बना रहा, how many books, देखिए, इसमें जो है, you है, तो you के साथ, जो है, वो आपका, जो आपकी helping verb है, प्लूरल है, second person है, तो आपका r लगेगा, how many books are read by you, आगे देखिए, who taught you English, देखिए, who का मैंने बताया था, by whom बनता है, by whom were you taught English, ठीक है, you को हम essay रखेंगा, और जो है, आपका teach taught है, already यहाँ पर second form लगेए, तो past indefinite का है, past continuous में जाएगा, तो by whom, were you के साथ were लगते हैं, पहले लगाएंगे, were helping verb पहले आया, उसके बाद आपका subject आएगा, by whom, were you taught English, आगे देखते हैं, which teacher taught you, by which teacher देखिए, which के साथ which, अग, which को हम change करते हैं, why which में, मैंने आपको पहले भी बताया था, why which को change करेंगे, sorry, which को change करेंगे, why which में, why which teacher इकठा आगया, were you taught, ठीक है, were जो है, helping verb पहले लगाते हैं, मैंने आपको बताया था, w family को जो होगा, उसके बाद हम directly जो है, वो आपका hp लगाएंगे, helping verb जो हो लगाएंगे, उसके बाद आपका subject, object का फंडा चलेगा, whom did you laugh at, देखिए, who has, whom का मैंने आपको बताया था, who बनता है, और who का बनता है, by whom, who was laughed at by you, देखिए, laugh है, singular है, तो was लगेगा, ठीक है, did है, present, जो आपका past indefinite है, तो past continuous में जाएगा, who was laughed at, ठीक है, laugh के साथ, मैंने आपको बताए, preposition लगेगी, at हमेशा, ठीक है, laugh के साथ at लगता है, who was laughed at by you, laughed at by you, which man abused her, तो which का बन जाएगा, by which, by which man was, was she abused, हर का क्या बन जाएगा, she, यहाँ पे object, subject में काम करेगा, लेकिन subject से पहले हमने क्या करना है, helping verb, लगाना है, आगे देखते हैं, यहाँ पे आपको बता रखा है कि देखिए क्या है, WH family, helping verb, subject, verb, and object, where was he making a noise, WH family को as it is उतार दिया, helping verb, वास लगा दिया हमने, क्योंकि unnoise जो है, वो singular है, unnoise, subject बना दिया, हमने object का देखिए, subject बना दिया, being made, देखिए, being हमने क्यों लगाया, क्योंकि यह आपका past continuous में है, तो continuous में आपको पता है कि being लगता है, being continuous का आगया, make का क्या बन गया, make made, made verb की third form आगी, by आगी आपकी proposition, और him, he subject था, तो subject क्या बन गया, आपका object बन गया, तो he का बन गया, him, अब दुबारा समझे, where was he making unwise, where was unwise being made by him, देखिए, wh family आगी, आपका was helping verb आगया, unwise object का हमने subject बना दिया, being, आपका continuity के लिए आगया, make made, made verb की third form आगी, by preposition आगी, him जो हो object, जो आपका subject as a object चल आगया, why does she teach the children, why are the children tout by her, देखिए, does है, present, indefinite, continuous में जाएगा, देखिए, the children जो है, plural है, तो are लग गया, why के immediate बाद हमने क्यार कर दिया, helping verb लगा दिया, the children आगया, subject, यहाँ पे children object था, object to subject बना दिया, teach, tout, tout, v3 आगी, और by preposition आगी, her आगया आपका object, जो यहाँ पे subject था, she में, ठीक है, देखिए, when you, when were you playing football, when was football, देखिए, यहाँ पे मैं आपको जाएगा, wh family है, helping verb है, you आपका subject है, play आपका verb है, football आपका object है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, wh family आगी, was आपका helping verb आगया, football आगे आपका, preposition हागी subject का, हमने क्या कर दिया, object बना दिया, यहाँ पे subject था, यहाँ पे object यह है, तो Іहाँ पे हमने, subject बना दिया, देखिए, rule क्या रहता है, wh family का, यह रहता है, wh family होती है, wh जो word होगा, helping verb होगा, subject होगा, verb होगा, प्राणी वीडियो के साथ बने रहें वीडियो को प्यार देते रहें प्राणी वीडियो देखने के लिए जिस किसी मेरे साथ ही को ये वाला अदर है लिए बने प्राणी वीडियो दिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दीए है प्लेश्ट बनिए है इंग्लिष की वहां पर जाकर पहले टेन्स की तीनो वीडियो देखिए तीनो करिए अगर आपके टेंस जो हम टिप्स पे होगे आपको टेंस समझ में आगे मैंने डिटेल में समझा रखा है तो अक्टिप ऐसी वाइस नरेशन जो है डू एस डिरेक्टर ए इंडिरेक्ट डिरेक्ट स्पीच आपके लिए कुछ भी नहीं है प्रेपोजिशन आपके कुछ सारे के सारे करेंगे देखिए शाथ में चलते रहेंगे वैसे आप टेंशन मत लेजीआ हैं यह जो आपकी अपकी पुलीस के लिए जबीत्यशन के लिए एचपी कमिशन के लिए जो आपका है शपी सबस्क्राइब को सब्सक्राइब कर शेयर जरूर करें, thank you guys, have a nice time